नमस्ते दोस्तों, मैं हूं मोना। स्वागत करती हूं आपको Swad Dilon Ki। मैं आशा करती हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे, मैं भी बहुत अच्छे से हूं। आज लाई हूं और एक बैंगन की रेसिपी। हाँ दोस्तों, ये है दही बैंगन। दही बैंगन फेमस है उड़ीसा में। हम इसको कच्चे दही में बैंगन का फ्राई डाल के खाते हैं। मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिए दोस्तों, आपको ज़रूर पसंद आएगा मेरे रेसिपी। तो दोस्तों चलिए बनाते हैं दही बैंगन मोना के स्टाइल में। दही बैंगन बनाने के लिए मैं बॉटल से eggplant ली हूँ, जो बड़ा साइज़ का बैंगन है उसको अच्छे से धो दी हूँ। धो के साफ करके उसको थोड़े मीडियम साइज़ का कट करके, आप कोई भी साइज़ में कट कर सकते हैं, जैसे आप पसंद करें दही बैंगन में डालने के लिए वैसे आप कट करके भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ कट की हूँ। यहाँ पे मैं ली हूँ एक इंच अदरक कद्दूकस किए हुए और एक फ्रेश हरी मिर्ची। थोड़े से नारियल ली हूँ मैं यहाँ पे क्रश करके। आप स्क्रैपर में स्क्रैप कर सकते हैं या फिर आप कद्दूकस कट कर सकते हैं या फिर आप इसको वेजिटेबल चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे वेजिटेबल चॉपर में चॉप की हूँ। सौ ग्राम फ्रेश धनिया पत्ता कट करके ली हूँ। दो लाइन Curry leaves ली हूँ और दो रेड मिर्ची। दही बैंगन बनाएंगे अभी, उसके लिए मैं एक कढ़ाई बिठाई हूँ स्टोव पे। कढ़ाई थोड़े से गर्म हो जाने के बाद उसमें मैं दो टेबलस्पून सरसों का तेल ली हूँ। हाँ दोस्तों, यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। अगर बैंगन को आप फ्राई करते हैं सरसों के तेल में तो उसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है। फ्लेम को यहाँ पे हम लो मीडियम पे रखेंगे। तेल थोड़े से गर्म हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच राई, एक छोटी चम्मच जीरा, करी पत्ता और जो अदरक लिए थे उसको डालेंगे। फिर हरी मिर्च डालेंगे, दो लाल मिर्च डालेंगे, बैंगन को डालिए। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जब हम बैंगन को डाल रहे हैं तो हम अभी फ्लेम को हाई मीडियम पे रख रहे हैं। बैंगन हमेशा हाई मीडियम फ्लेम पे ही बनाना चाहिए। बैंगन ब्लैक नहीं होता है और बहुत जल्दी बॉईल होता है। अब थोड़े देर के लिए हम हाई मीडियम पे स्टोव को फ्लेम रखेंगे, उसके बाद लो मीडियम को ले आके बैंगन को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। अभी थोड़ी देर के लिए कवर करके बैंगन को बॉईल करने के लिए रखेंगे। अभी डालेंगे इसमें हम एक छोटी चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच नमक डाल के इसको बहुत अच्छी तरह से मिलाएंगे।
मिलाने के बाद देखिए कलर चेंज हो रहा है। इसको अभी ढक के पाँच मिनट के लिए लो आंच में ही पकाएंगे। बैंगन अच्छे से बॉईल हो जाने चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा अगर हम बनाते हैं बैंगन को तो ये मिक्स हो जाता है। सो हमको इतना याद रखना पड़ेगा कि बैंगन को ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है, बीच में बीच में मिलाना चाहिए। यहाँ दोस्तों मैं प्याज लहसुन का यूज़ नहीं की हूँ, ये बिना प्याज लहसुन से ही बनाई हूँ, सिर्फ अदरक देख के। अभी बैंगन थोड़ा सा बन चुका है। इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच रोस्टेड jeera powder, एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर मिला के इसको अच्छे तरह से मिलाएंगे। मिला के हम इसको बिना ढके दो मिनट के लिए पकाएंगे। हमारा बैंगन अच्छे तरह से फ्राई हो गया है। अभी स्टोव के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और बैंगन को थोड़ी देर के लिए ठंडा करेंगे। अभी बनाएंगे हम curd. मैं यहाँ पे एक कप curd ली हूँ। इसको अच्छे से विस्कर के सहारे में विस्क कर रही हूँ। आपके पास अगर हैंड ब्लेंडर है, आप हैंड ब्लेंडर से भी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे से विस्क करना है ताकि लंप ना रहे curd में, बहुत अच्छी तरह से मिल जाए। अभी इसमें हम हाफ कप पानी डालेंगे, उसको अच्छे से फिर से विस्क करेंगे। देखिए हमारा curd बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अभी इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच रोस्टेड jeera powder, एक छोटी चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर और जो नारियल को हम चॉप्ड करके रखे थे उसको डालेंगे और अभी अच्छी तरह से मिला लेंगे। बैंगन को जो फ्राई करके रखे थे अभी हम इस curd में मिलाएंगे। मिला के अच्छे से ऊपर नीचे करके बैंगन को बहुत अच्छी तरह से curd में मिला देंगे ताकि बैंगन अच्छे से डूब के रहे curd में। अभी कटे हुए फ्रेश धनिया पत्ता को उसके ऊपर गार्निश करेंगे। हमारा dahi baigan बनके रेडी हो चुका है। देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये दिखने में जितना अच्छा लगता है खाने में भी उतना ही अच्छा है। आप ज़रूर घर पे बनाइए और बनाने के बाद खाइए। खाने के बाद आपका फीडबैक मुझे comment sections में ज़रूर बताइएगा। आपको अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों जो लोग मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा। बेल आइकन दबाते ही मेरा जो न्यू वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले जाएगा। फिर आऊँगी और एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए stay at home, stay safe. नमस्ते।